हमारे आयोवेट टीवी को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बढ़न को दबाईए और उसे दबाने के बाद बैल आइकन के बढ़न को दबाईए रोजाना भीगे बादाम का सेवन करना हमारे लिए बहुत ही फायदेमन होता है क्योंकि बादाम में भरपूर मातरा में विटामिन E पाया जाता है इसके साथ साथ इसमें जिंग, केलशियम, मैगनेज, मैगनेशियम और ओमीगा 3 फैटी एसिड भी होता है इन सभी पोशक्तत्वों का पूरी तरह से फायदा हमें तभी मिलता है जब हम इसका सेवन सही वक्त पर और सही तरीके से करते हैं और साथ ही साथ बादाम में बहतरीन एंटी ओक्सिडन भी होता है जो हमें कई बिमारियों से चुटकारा दिलाता है आईए सबसे पहले हम बात करते हैं कि भीगे बादाम को खाने का सबसे सही समय क्या है यानि किस वक्त हमें बादाम का सेवन करना चाहिए जिससे हम इसका भरपूर लाब उठा सकें दोस्तों वैसे तो आप भीगे हुए बादाम का सेवन सुबा, दोपर, शाम के समय कभी भी कर सकते हैं पर भीगे हुए बादाम का सेवन अगर आप सुबा के समय खाली पेट करते हैं तो आपको इससे अद्बूत लाब मिलेंगे फ्रेंट्स असल में बादाम खाने का सही समय आप इसे किस फायदे के लिए इस्सिमाल कर रहे हैं उस पर पूरी तरह से डिपेंड करता है अगर आप वेट लॉस की डाइट फोलो कर रहे हैं तो आपको इसका सेवन सुबह नाशते से पहले करना चाहिए क्योंकि इसमें फायबर की मात्रा भरपूर होती है इसलिए सुबह के वक्त इसका सेवन करने से जल्दी बूख नहीं लगती और शरीर में एनरजी भी बनी रहती है यदि आप एक एतलेट है या जिम करते हैं तो आपको इसका सेवन एकसरसाइस से 30 पनट पहले करना चाहिए इससे आपको भरपूर एनरजी मिलेगी जिन लोगों को नीन की समस्या हो अच्छी नीन नहीं आती हो उन्हें बादाम का सेवन रात के वक्त करना चाहिए एक और बात का ध्यान दे दोस्तों लेट नाइट इसका सेवन न करें तो अच्छा है क्योंकि बादाम में मैगनेशियम की मात्रा भरपूर होती है जो अच्छी नीन दिलाने में बहुत ही सायक होती है ये तो हमने बात की भीगे बादाम खाने का सही समय क्या है आईए अब हम बात करेंगे बादाम खाने का सही तरीका क्या है कुछ लोग कहते हैं बादाम बिना भिगोए खाना चाहिए वहीं कुछ लोग कहते हैं बादाम को छिलके सहित खाना चाहिए और कुछ लोग कहते हैं इसे छिलकर खाना चाहिए तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताती हूँ बादाम खाने का सबसे सही तरीका क्या है जिससे आपको इसका पूरी तरह से लाव मिल सके फ्रिंड्स बादाम के छिलकों में टैनिन नाम का एंजाइम होता है जो इसमें मौझूद पोशक तत्वों को शरीर में पूरी तरह से एब्जॉब होने में रुकावट डालता है और इसके साथ-साथ बादाम खाने में भी बहुत ही सक्त होता है जिसकी वज़र से हमारे पाचन तंत्र को और अधिक मेहनत करनी पड़ती है इसलिए बादाम खाने का सबसे सही तरीका है कि इसे आप राद बर पाने में भीगो कर रग दें और फिर सुबर इसका छिलका उतार कर खाली पेट सेवन करें तो इससे आपको भरपूर लाब मिलेगा दरसल सुखे बादाम की तासिर गरम होती है और अगर आप बादाम बिना भीगोए और बिना चले हुए खाते हैं तो इससे खून में पित की मात्रा बढ़ जाती है तो इसलिए बादाम भीगो कर और छिलकर ही खाएं तो आपको फायदा होगा वैसे तो बादाम खाना सभी को पसंद होता है लेकिन अगर आप चाहें तो दूद में चार से पांच भीगो कर छिले हुए बादाम और एक से दो खजूर डालकर शेक बना कर भी पी सकते हैं इससे आपके शरी में इंस्टेंट एनरजी मिलती है भीगे बादाम का सिवन करने का एक और अच्छा तरीका है इसे आप सुबह खाली पेट, किश्मिश और भीगे चाने के साथ खाएं तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा लाबदायक होगा अब हम बात करते हैं कि दिन भर में कितने बादाम खाने चाहिए दोस्तों वैसे तो दिन भर में 4-5 बादाम खाना सबसे सही माना जाता है क्योंकि बादाम की तासिर गरम होती है और ज्यादा से ज्यादा आप 8-10 बादाम दिन भर में खा सकते हैं ये इसका maximum dose है असल में बादाम खाने की सही quantity इस पर भी depend करती है कि आपके शरीर की तासिर गरम है या ठंडी अगर आप कोई physical activities या gym करते हैं तो आप 5-6 बादाम और 1-2 खजूर को दूद में mix कर इसका shake बना कर पीएं ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदे मन होगा तो दोस्तों अगर आप बादाम को अपनी daily diet में शुरू करने जा रहे हैं तो 4-5 बादाम से शुरुआत कर सकते हैं चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि रोजाना भीगे बादाम खाने की क्या-क्या जबरदस फायदे होते हैं बीगे बादाम में विटामिन E की मातरा अच्छी होती है और विटामिन E तवचा को सेहत मन रखने में बहुत ज़्यादा फायदे मन होता है इसलिए अगर आप daily बीगे बादाम का सेवन करते हैं तो आपकी skin glow करेगी फ्रेंड्स बादाम हमारे शरी की पाचन शक्ती बढ़ाने में भी बहुत मदद करता है जी हाँ बादाम में उच्छ सर का फायबर होता है जो पेट की पाचन क्रिया को ठीक रखने में बहुत ही मददगार होता है इसके साथ साथ अगर आप रोज भीगेवे बादाम का सेवन करते हैं तो कब्ज की समस्या भी दूर होगी दोस्तों ये बात तो आप जानते ही होंगे कि बादाम खाने से दिमाग तेज होता है पर अगर आप भीगेवे बादाम का सेवन करते हैं तो आपका दिमाग बिलकुल स्वस्थ रहेगा क्योंकि भीगेवे बादाम में ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है और ओमेगा 3 फैटी एसिड मस्तश्की की ताकत बढ़ाने के लिए बहुत ही फायदे मन्द है फ्रेंड्स भीगे बादाम का रोजाना सेवन करने से हमारे शरीर से टॉक्सिक पदार्थ बाहर हो जाते हैं मतलब ये हमारे शरीर को डिटॉक्सिफाई करने में भी मदद करता है रोजाना सुबह को खाली पेट भीगे बादाम का सेवन करने से शरीर की चर्बी कम करने में भ प्रेट मौझूद होता है जिसकी वजह से जल्दी बूक नहीं लगती और शरीर में एनरजी भी बनी रहती है तो यह वेट लॉस करनाई में भी बहुत ही मददगार होता है भीगे हुए बादाम में प्रोटीन, पोटेशियम और मैगनेशियम भरपूर मात्रा में पाया जात जो दिल को स्वस्थ रखने के लिए बहर जवरी होता है इसके अलावा इसमें धेर सारे एंटियोक्सिडेंट गुण भी पाये जाते हैं जो हिर्दे संबंदित बिमारियों से चुटकारा दिलाता है फ्रेंस नियमे तूप से भीगेवे बादाम का सेवयन करने से हार्ट अ हो जाता है फ्रेंस बादाम में ओमिगा 3 और ओमिगा 6 fatty acid होता है जो की बालों को मुलायम और चमकदार बनाता है इसके साथ साथ बालों की ग्रोध बढ़ाने में भी बहुती मददगार होता है इसके अलावा इसका नियमित रूप से सेवयन करने से बालों के जढ़ने की सम को भी कंट्रोल करता है दोस्तों बादाम में बहुत सारे पोशक तत्व पाया जाते हैं जैसे कि कैल्शियम मैगनेशियम और फॉस्फुरस ये सभी पोशक तत्व हमारे शरीर की हट्डियों को मजबूत करने में बहुत ही मददगार होते हैं और अगर आप बादाम के साथ दूद का सेवन करें तो आपके शरीर में भरपूर कैल्शियम मिलता है क्योंकि ये दोनों ही कैल्शियम की बहुत अच्छिस त्रोत हैं और हड़ियों की मजबूती के लिए शरीर में कैल्शियम का होना बेहत आवश्यक है ये तो मैंने आपको बताया कि भीगे बादाम का स सेवन करने की क्या नुकसान होते हैं फ्रेंट्स बादाम में फाइबर की मात्रा अधिक होती है तो अगर आप ज्यादा मात्रा में बादाम का सेवन करते हैं तो इससे हमारे शरी में जर्वत से ज्यादा फाइबर इकठा हो जाता है जिससे कि आपको पेट, दर्द, अपच और कबज की समस्या शुरू हो जाती है इसके साथ साथ जिन लोगों को किड्नी में पत्री की समस्या हो उन्हें बादाम का सेवन करने से नुकसान हो सकता है इसका कारण या है बादाम में उक्जलेट की मात्रा अधिक होती है जो पत्री की समस्य को तेजी से बढ़ा सकती है तो ऐसे लोगों को बादाम का सेवन करने से परेज करना चाहिए